हेलो बच्चों, welcome to Asset Biology. Last video में हम लोग बात कर रहे थे टेक्सोनॉमिक हायरार्की की। टेक्सोनॉमिक हायरार्की क्या होता है? It is a series of classification rank. जब भी हम किसी लिविंग ऑर्गेनिज्म को क्लासीफाई करते हैं, उसमें हम लोग क्या करते हैं, उसको कुछ डिफरेंट डिफरेंट कैटेगरीज में रखते हैं और उन सभी कैटेगरीज को सीरीज वाइज हम क्या बोल देते हैं, टेक्सोनॉमिक हायरार्की। तो लास्ट वीडियो में हमने कुछ सेवन ऑब्लिगेट कैटेगरीज की बात की थी, that is kingdom, phylum, class, order, family, genus और लास्ट हमारे पास क्या था, that is species. ठीक है, तो पिछली वीडियो में हमने बात की थी कि हमारे पास सेवन ऑब्लिगेट कैटेगरीज होती है, जिसमें हमने क्या करना होता है, किसी भी लिविंग ऑर्गेनिज्म को हम हमेशा क्लासीफाई करते हैं। ठीक है, किसी भी लिविंग ऑर्गेनिज्म को जब हम क्लासीफाई करेंगे तो इन सात की सात कैटेगरीज को हम हमेशा यूज करते हैं। ठीक है, लास्ट वीडियो में हमने बात की थी दो कैटेगरीज की, एक थी स्पीशीज और दूसरी थी जीनस। स्पीशीज क्या होता है? It is a group of individuals with fundamental similarities. जो ऑर्गेनिजम्स एक जैसे लगते हैं उनको हम क्या बोल देते हैं, स्पीशीज। वो आपस में इंटरब्रीड कर सकते हैं, इंटरब्रीड करके वो क्या करते हैं, अपने जैसे एक फर्टाइल ऑफस्प्रिंग प्रोड्यूस कर लेते हैं, उसको बोल दिया स्पीशीज। उसके बाद दूसरी हमने बात की थी that is genus. Genus क्या होता है? It is a group of related species. ठीक है, स्पीशीज क्या आते हैं, जो आपस में इंटरब्रीड कर सकते हैं, एक जैसे दिखते हैं, ठीक है, एक ही जगह पे रहते हैं, उनको हम क्या बोल रहे हैं, उन इंडिविजुअल्स को स्पीशीज। अब जो एक जैसी थोड़ी सिमिलर सी स्पीशीज होंगी उनको हमने क्या बोला था, जीनस। ठीक है, जैसे इसकी एग्जाम्पल ली थी हमने, जीनस में क्या आ गया था, सोलेनम की कुछ वैरायटीज की बात की थी, जैसे सोलेनम ट्यूबरोसम था, सोलेनम नाइग्रम था। तो नाइग्रम एंड ट्यूबरोसम क्या है, रिलेटेड स्पीशीज है और उनका जीनस हमने क्या पढ़ा था, सोलेनम। आज हम थर्ड कैटेगरी की बात करेंगे, दैट इज फैमिली। ठीक है, फैमिली में क्या होता है, जो कुछ रिलेटेड जेनरा होते हैं उनको हम क्या कर देते हैं, एक फैमिली के अंडर प्लेस कर देते हैं। ठीक है, इनके बीच में एक टर्म बताई थी मैंने जो फैमिली एंड जीनस के बीच में आती है, दैट इज ट्राइब। ठीक है, इसके ऊपर नीट में भी क्वेश्चन आया था तो उसको मार्क कर लेना, वो मैंने लास्ट वीडियो में भी बताया था। तो अगर हम बात करते हैं फैमिली की, फैमिली क्या, it is a group of related genera. ठीक है, जो जीनस आपस में थोड़े बहुत सिमिलर होते हैं, जिनके पास सिमिलर से कुछ करेक्टर्स होते हैं, उनको हम क्या कर देते हैं, एक फैमिली में प्लेस कर देते हैं। जैसे हम बात करते हैं सोलेनम की, ठीक है, सोलेनम। सेकेंड जीनस कौन सा है हमारे पास, पिट्यूनिया।
और थर्ड इज दतूरा। ठीक है, साइंटिफिक नेम है, जेनरिक नेम है, हम हमेशा इसको क्या करेंगे, अंडरलाइन। ये हमने पढ़ा था जब बाइनोमियल नॉमेनक्लेचर के रूल्स पढ़े थे। जीनस है, जीनस है, जीनस है, तो तीनों को हमने क्या किया है, अंडरलाइन। साथ में क्या किया, उसका जो फर्स्ट लेटर है वो यहाँ पे क्या लिखा है, कैपिटल। तो सोलेनम का एस कैपिटल लिखा है, पिटूनिया का पी लिखा है और दतूरा का सिमिलरली हमने डी कैपिटल लिखा है। ठीक है, हमने उस वीडियो में बात की हुई है, ध्यान रखना हमने जब भी साइंटिफिक नेम लिखना है उसको अंडरलाइन करना है, प्लस अगर जीनस का नाम लिख रहे हैं तो हम क्या करेंगे, उसके फर्स्ट लेटर को कैपिटल लिखेंगे। तो ये जो तीन जीनस हैं, सोलेनम, पिटूनिया एंड दतूरा, तीनों के तीनों क्या है, एक फैमिली को बिलोंग करते हैं क्योंकि रिलेटेड है। फैमिली का नाम क्या आ जाता है, सोलोनेसी। ठीक है, सोलोनेसी क्या है, फैमिली, और ये तीनों क्या है, जीनस। ठीक है, एक चीज ध्यान रखना, जब भी हम प्लांट्स की फैमिली की बात करते हैं तो एसी क्या है, सफिक्स। ठीक है, तो जहां पे भी किसी टर्म के पीछे हमें एसी लिख कर दिखा मिल जाएगा उसको हम क्या बोल देंगे, वो क्या आ जाएगी, प्लांट की फैमिली। ठीक है, ये हमेशा सफिक्स यूज होता है जब प्लांट की फैमिली की बात करते हैं, दैट इज सोलोनेसी। ठीक है, और ये जब भी फैमिलीज जो होती हैं प्लांट की, किसके बेसिस पे होती हैं, they are on the basis of vegetative, vegetative and reproductive characters. ठीक है, जो एक फैमिली को बिलोंग करते हैं जीनस, उनके जो वेजिटेटिव हैं और जो रिप्रोडक्टिव करेक्टर्स हैं वो सिमिलर होते हैं। ठीक है, इस चीज को हम ध्यान रखेंगे। सोलोनेसी क्या है, फैमिली है। फैमिली क्या होता है, ग्रुप ऑफ रिलेटेड जेनरा। ये तीनों जीनस में कुछ सिमिलैरिटीज हैं। कौन सी सिमिलैरिटीज हैं, वेजिटेटिव एंड रिप्रोडक्टिव करेक्टर्स की। सिमिलरली अगर हम एनिमल्स की एक एग्जांपल ले लें, ठीक है, जैसे हमारे पास है पैंथरा। ठीक है, पैंथरा क्या है, पैंथरा लियो, जैसे लायन, पैंथरा टिग्रिस, टाइगर के लिए यूज कर लेते हैं। और दूसरा जीनस है फेलिस। फेलिस किसका जीनस आ जाता है, कैट्स का। ठीक है, तो जो कैट्स एंड जो लायन या टाइगर्स हैं वो आपस में थोड़े बहुत सिमिलर हैं, तो उनको हम क्या करते हैं, एक फैमिली के अंदर प्लेस कर देते हैं। तो फैमिली का नाम क्या आ जाता है, दैट इज फेलिडी। ठीक है, ये क्या है, इनकी फैमिली है, और ये किसकी फैमिली होगी, प्लांट्स की, दैट इज सोलोनेसी। नेक्स्ट हमारे पास उसके बाद कैटेगरी कौन सी है, ऑर्डर। ऑर्डर क्या आ जाएगा, जो फैमिलीज हैं जिनके सिमिलर करेक्टर्स हैं कुछ, उनको हम क्या कर देंगे, ऑर्डर में प्लेस कर देंगे। तो ऑर्डर क्या है, it is a group of related families, जो कुछ फैमिलीज आपस में सिमिलर करेक्टर शो कर रही हैं। इसमें हम बेसिकली कुछ एग्रीगेट करेक्टर्स की बात करते हैं। ठीक है, जैसे हमने सोलोनेसी की बात की थी, ठीक है, सोलोनेसी के साथ एक और फैमिली होती है, दैट इज कॉन्वोल्वुलेसी, कॉन्वोल्वुलेसी। ठीक है, एक और फैमिली है हमारे पास। ये दोनों फैमिलीज में सिमिलर करेक्टर्स होते हैं और इनको हम किसके अंडर प्लेस कर देते हैं? ठीक है, ये दोनों फैमिलीज किसको बिलोंग करती हैं? पॉलीमोनियल्स। ठीक है, जैसे हमने बात की थी फैमिली के लिए सफिक्स हम क्या यूज करेंगे? एसी, तो वैसे ही ऑर्डर के लिए सफिक्स क्या यूज होता है? एल्स। ठीक है, this is the suffix for order. ठीक है, ऑर्डर की बात हो रही है, तो जहाँ पे भी एल्स लिखा है प्लांट में तो हम किसकी बात कर रहे हैं? ऑर्डर की। कहीं पे एसी लिखा है तो हम किसकी बात कर रहे हैं? फैमिली की। वैसे ही अगर हम एनिमल्स की एक एग्जाम्पल ले लें, ठीक है, फेलिडी क्या थी? फैमिली थी, जिसको क्या था? कैट्स एंड क्या थे हमारे पास जो टाइगर है, लायंस है, वो बिलोंग करते हैं पैंथेरा, वो किस फैमिली में आ गए? फेलिडी में। सिमिलरली अगर हम डॉग्स की फैमिली की बात करते हैं, दैट इज कैनिडी। ठीक है, डॉग्स की फैमिली क्या होती है? कैनिडी, और वो दोनों किस ऑर्डर को बिलोंग करते हैं? दैट इज कार्निवोरा। ठीक है, वो दोनों किसको बिलोंग करते हैं? उनका ऑर्डर क्या आ जाता है? कार्निवोरा। तो ऑर्डर के ग्रुप ऑफ रिलेटेड फैमिलीज, जो फैमिलीज आपस में सिमिलर हैं। ठीक है, डॉग्स एंड कैट्स हमें पता है अलग-अलग है, लेकिन अगर हम इस लेवल पे बात करते हैं, ऑर्डर के लेवल पे बात करते हैं, तो कुछ-कुछ रिजेम्बलेंसेस भी हैं। उस रिजेम्बलेंस के बेस पे हमने क्या किया, उसको सेम ऑर्डर में रख दिया। अगर कुछ थोड़ी और स्पेसिफिकेशंस में जा रहे हैं तो दोनों डिफरेंट फैमिलीज में जा रहे हैं। ठीक है, कैनिडी डॉग की फैमिली होगी अगर थोड़ा स्पेसिफाई कर दिया, और कैट्स की फैमिली कौन सी होगी? फेलिडी। ठीक है, तो मतलब हमने बात की थी जब जैसे जैसे हम ऊपर जा रहे हैं हमारी जो स्पेसिफिसिटी है वो कम हो रही है। जनरल करेक्टर हमारा मैक्सिमम था इन केस ऑफ किंगडम, जैसे जैसे हम स्पीशीज की तरफ आ रहे हैं ऊपर से नीचे आ रहे हैं, ठीक है, एस से बताया था सिमिलर करेक्टर मैक्सिमम होता है। ठीक है, एस एस से हमने याद किया था, S for species and S for similar character. नीचे आएँगे सिमिलर करेक्टर मैक्सिमम है, ऊपर की तरफ जा रहे थे तो हमारा क्या हो रहा था बच्चों? जनरल करेक्टर मैक्सिमम हो रहा था। ये यही दिख रहा है ना, इधर की तरफ आ रहे हैं, ऑर्डर की तरफ ऊपर को जा रहे हैं, हमारे जो सिमिलर करेक्टर्स है वो कम हो रहे हैं। यहाँ पे हमारे पास डॉग्स भी हैं, कैट्स भी हैं, लायंस भी हैं, ऑल्दो वो डिफरेंट है पर हम सेम ऑर्डर में रख रहे हैं। जैसे जैसे हम आगे को जा रहे हैं डॉग्स को हम अलग फैमिली दे रहे हैं, कैट्स को हम अलग फैमिली दे रहे हैं। ठीक है, वही चीज हम कर रहे हैं। नेक्स्ट इसके बाद हमारे पास नेक्स्ट कौन सा है? That is class. Class क्या हो जाएगा? अब जो कुछ ऑर्डर्स हैं वो जो सिमिलर होंगे उनको हम क्या कर देंगे? सेम क्लास के अंदर प्लेस कर देंगे। ठीक है, जैसे हमारे पास ऑर्डर है पॉलीमोनियल्स और दूसरा ऑर्डर हम ले लेते हैं सेपिंडेल्स।
सेपिंडेल्स। सेपिंडेल्स किसका ऑर्डर है? मैंगो का। ये हम याद रखेंगे, हमारे पास एनसीईआरटी में लिखा हुआ है। ठीक है, टेबल 1.1 में हमारे पास चार डिफरेंट डिफरेंट जीनस है जिसकी हमें पूरी टेक्सोनॉमिक हायरार्की दी है। वो हम चारों की टेक्सोनॉमिक हायरार्की याद रखेंगे, हमारे पास बहुत बार क्वेश्चन आ जाता है। ठीक है, तो सेपिंडेल्स किसका ऑर्डर हो गया? मैंगो का। तो जो सेपिंडेल्स एंड पॉलीमोनियल्स है, ठीक है, ये दोनों किस क्लास को बिलोंग करते हैं? That is dicotyledonae. Dicotyledonae. Dicotyledonae का मतलब क्या है? डाइकॉट्स की बात करते हैं जिसके अंदर दो कॉटिलिडन्स होते हैं। ठीक है, वो हम आगे पढ़ेंगे मॉर्फोलॉजी ऑफ फ्लावरिंग प्लांट्स में कॉटिलिडन्स क्या होता है, ठीक है, डाइकॉटिलिडनी मोनोकॉटिलिडनी क्या होता है, वो सारा हम डिटेल में स्ट्रक्चर करेंगे। तो डाइकॉटिलिडनी क्या हो गया? जिसके अंदर दो कॉटिलिडन्स होंगे, दैट इज अ क्लास, और उसके अंदर दो ऑर्डर्स आ रहे हैं, सेपिंडेल्स एंड पोलीमोनियल्स। और भी बहुत सारे ऑर्डर्स होते हैं। ठीक है, ये नहीं सोचना मैम ने बोर्ड पे सिर्फ दो ऑर्डर्स लिखे तो दो हैं, हम सिर्फ दो की एग्जाम्पल से समझ रहे हैं। ठीक है, यहाँ पे भी ये नहीं है सिर्फ इस फैमिली के अंदर यही जीनस है। ठीक है, बहुत सारे जीनस है, सबके अंदर बहुत सारी और कैटेगरीज हैं। सिर्फ समझाने के लिए हम यहाँ पे दो दो तीन तीन ऑर्डर्स या फिर क्लासेस लेके चल रहे हैं। ठीक है, तो सेपिंडेल्स एंड पॉलीमोनियल्स किसको बिलोंग कर रहे हैं? डाइकॉटिलिडन्स को। सिमिलरली अगर हम यहाँ पे बात करें एनिमल्स में, ठीक है, हमारे पास अगर हम बात करते हैं कार्निवोरा की, ये किसको बिलोंग करते हैं? मैमेलिया। ठीक है, और ऑर्डर्स कौन से आ जाएंगे हमारे पास यहाँ पे? ठीक है, कार्निवोरा क्या हो गए, जहां पे क्या है जो कार्निवोर्स एनिमल्स हैं। ठीक है, ये किसको बिलोंग कर रहे हैं यहाँ पे? मैमेलिया को। अब डाइकॉटिलिडनी के बाद हमारे पास क्या आ जाएगा? फाइलम। फाइलम हम कब यूज करते हैं? एनिमल्स के लिए। अगर हम वहीं पे प्लांट्स की बात कर रहे हैं तो हम क्या टर्म यूज करेंगे? डिवीजन। ठीक है, इस चीज को ध्यान रखना है। अगर एनिमल की क्लासिफिकेशन हो रही है तो हमारे पास किंगडम के बाद क्या आएगा बच्चों? फाइलम। अगर हम प्लांट्स की क्लासिफिकेशन की बात करेंगे तो हमारे पास किंगडम के बाद क्या आएगा? हमेशा डिवीजन। तो यहाँ पे जैसे हम प्लांट्स की बात कर रहे थे, हमारे पास क्लास कौन सी थी? डाइकॉटिलिडनी। तो इसके ऊपर हमारे पास क्या आ जाएगा? दैट इज डिवीजन. ठीक है, तो ये किसको बिलोंग करते हैं? एंजियोस्पर्म्स को या फिर एंजियोस्पर्मी। तो एंजियोस्पर्मी में दो क्लासेस की मेनली हम बात करते हैं, one is monocotyledony and second is dicotyledony. Mono means one, इनमें क्या होगा? सिंगल कॉटिलिडन देखने को मिलेगा। अगर वहीं पे हम एंजियो दूसरी की बात करें डाइकॉटिलिडनी की, उसमें क्या आ जाएगा बच्चों? हमारे पास दो कॉटिलिडन्स प्रेजेंट होते हैं। ठीक है, अगर यहाँ पे बात करें ये मैमेलिया किस फाइलम को बिलोंग करता है? दैट इज कॉर्डेटा. ठीक है, कॉर्डेटा में और बहुत सारे आ जाते हैं, जैसे एव्स जिसमें कि बर्ड्स आते हैं, रेप्टाइल्स, एम्फीबियंस, ठीक है, जो सारी डिफरेंट डिफरेंट क्लासेस हैं ये हमारे पास किसको बिलोंग करती हैं? कॉर्डेटा। कॉर्डेटा कौन से ऑर्गेनिजम्स होते हैं बेसिकली जिनके पास हम बोलते हैं नोटोकॉर्ड प्रेजेंट है। ठीक है, नोटोकॉर्ड क्या होता है बेसिकली हमारी बैक में जो एक रीढ़ की हड्डी बोलते हैं जिसको वर्टिब्रल कॉलम, ठीक है, वो वर्टिब्रल कॉलम किससे कन्वर्ट होके आती है? नोटोकॉर्ड में। ठीक है, कुछ में क्या होता है वो नोटोकॉर्ड ही होती है, वो आगे हम किंगडम एनिमेलिया में बात करेंगे नोटोकॉर्ड किसको बोलते हैं या फिर वर्टिब्रल कॉलम या नोटोकॉर्ड में क्या डिफरेंस होते हैं। ठीक है, वो सारा डिटेल में हम उस चैप्टर में बात करेंगे। तो कॉर्डेटा क्या है जिनके पास क्या नोटोकॉर्ड है, dorsal hollow nerve cord present है, डॉर्सल हॉलो नर्व कॉर्ड। तो इन कुछ करेक्टर्स के बेसिस पे हमने क्या किया, उनको कॉर्डेटा में रख दिया। कॉर्डेटा से आगे हम किस में चले गए? मेमेलिया में। मेमेलिया क्या होते हैं बच्चों? जिनके पास क्या होते हैं, मेमोरी ग्लैंड्स प्रेजेंट होते हैं, जो डायरेक्टली यंग वंस को बर्थ देते हैं। ठीक है, कुछ करेक्टर्स हैं मेमेलिया के, उनसे आगे अगर हम जा रहे हैं, यहाँ पे हमारे पास क्या आ गया ऑर्डर कार्निवोरा। ठीक है, कार्निवोरा क्या हो गया, जो कार्निवोरस एनिमल्स हैं, जो दूसरे एनिमल्स को खाते हैं, उनके बेसिस पे हमने कार्निवोरा में रख दिया। कार्निवोरा की बात करें तो उसमें बहुत सारी कैटेगरीज थी, डिफरेंट डिफरेंट कुछ फैमिलीज आ गई, फेलिडी, कैनिडी। ठीक है, तो जैसे जैसे हम इधर की तरफ आ रहे हैं, मतलब जैसे जैसे हम हायर लेवल पे जा रहे हैं, वैसे वैसे क्या हो रहा है, हमारे करेक्टर्स कम सिमिलर होते जा रहे हैं, जनरल करेक्टर मैक्सिमम होता जा रहा है। ठीक है, यहाँ पे हमारे पास जनरल करेक्टर मैक्सिमम होगा और एस से हमने याद किया बच्चों, स्पीशीज से क्या हमारा सिमिलर करेक्टर मैक्सिमम होगा। ठीक है, तो फाइलम और डिवीजन के बाद हमारे पास अल्टीमेटली क्या आ जाएगा, यहाँ पे जो एंजियोस्पर्मी है, यहाँ से हमारे पास अल्टीमेटली किंगडम कौन सा आ जाएगा, दैट इज प्लांटी। और ये हमारा कहाँ पे चला जाएगा, एनिमेलिया। ठीक है, तो जितने भी प्लांट्स हैं, प्लांट्स क्या होते हैं, जो फोटोसिंथेसिस करते हैं, ऑटोट्रॉफिक है, अपना खाना खुद बनाएँगे, जिनके पास सेलुलोजिक सेल वॉल प्रेजेंट होती है, उन सबको हम क्या बोलते हैं, प्लांट्स। ये कुछ जनरल से करेक्टर्स हैं, उनको हमने क्या किया, किंगडम प्लांटी में रख दिया। ठीक है, उसके बाद क्या हमारे पास दूसरा किंगडम कौन सा है, एनिमल्स। ठीक है, एनिमेलिया, वो क्या है, जो हेट्रोट्रॉफिक है, जिनके पास सेल वॉल नहीं है, अपना खाना नहीं बना सकते, दूसरों पे डिपेंड कर रहे हैं, उनको हम क्या बोल रहे हैं, एनिमल्स। उन सारे ऑर्गेनिजम्स को किस में रख दिया, किंगडम एनिमेलिया में। ठीक है, तो ये हमारे पास क्या है basically taxonomic hierarchy. Taxonomic hierarchy क्या हो गया बच्चों, सीरीज ऑफ क्लासिफिकेशन रैंक। ये कुछ मेन सेवन ऑब्लिगेट कैटेगरीज हैं जिसमें हम रखते हैं। इसके अलावा हमने बात की थी कुछ 21 इंटरमीडिएट कैटेगरीज भी होती हैं। ठीक है, सब एंड सुपर हम सफिक्स लगाते हैं, प्रीफिक्स लगाते हैं, सॉरी। ठीक है, sub family, super family, sub class, super class, तो वो सब क्या इंटरमीडिएट। बट जो मेन हमने सात कैटेगरीज ध्यान रखनी है वो कौन सी है, ये सात हैं। ठीक है, मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, टिल then keep learning.